नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे दुबई लेबर लॉ। जी हाँ साथियों, उसमें मैं बता दूं, आप मान लीजिए आप कोविड नाइन्टीन चल रहा है, आप सबको पता ही है, उस दौरान कंपनी आपको बिना सैलरी के रखेगी। जी हाँ साथियों, कई आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है, कंपनी आपको तीन महीने से बिठा रखा है, कंपनी ने छः महीने से बिठा रखा है, कंपनी ने पहले बोला आपको तीन महीने बैठना है, फिर आपको उसको टाइम बढ़ा दिया कि भाई तीन महीने और बैठना है। उस दौरान आप बैठ रहे हैं बिना सैलरी की, यानी अनपेड लीव एक तरह से उसको बोल सकते हैं। रहना खाना कंपनी देगी, श्योर है, इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नहीं दे तो आप इसका विरोध कर सकते हैं, आप उनको बोल सकते हैं। ये दुबई लेबर लॉ में ऑप्शन दिया गया है, जिसका अलग से मैंने वीडियो बनाया, वो भी आप देख सकते हैं। सेकंड बात मैं बता दूं, उस दौरान आपका insurance company खत्म हो जाता है। आपने देखा होगा यूएई में insurance the important part of duty, यानी आप ड्यूटी का insurance जो पार्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आपने देखा होगा अभी जो विजिटर आ रहे हैं उनके लिए भी insurance होना ज़रूरी है। जैसे वन मंथ का फोर्टी दराम में insurance हो रहा है, या फिर सिक्स मंथ का अलग से insurance हो रहा है, एक सौ चालीस दराम इतना समथिंग इतना लग रहा है, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना आपकी ज़रूरी है कि उस दौरान आप एक तो पहले से मार झेल रहे हैं कि भाई दो महीने तीन महीने से आप बैठे हैं, आपको बिना तनख्वाह के आपको बिठा रखा है। उस दौरान आपका टाइम निकल रहा है तो सैलरी नहीं मिल रही है, बैठे हो तो फिर कंपनी ध्यान नहीं देती, आपका insurance बीमा होता है वो खत्म हो जाता है। यूएई में बीमा होना कितना इंपॉर्टेंट है आप सब लोगों को पता है। अगर आपका बीमा नहीं है तो आप कुछ नहीं हो ये मान के चल सकते हैं, क्योंकि आप बीमार भी हो गए ना तो आपका खर्चा आता है लाखों में दराम में, वो आप नहीं चुका सकते। तो insurance insurance होता है तो insurance कवर्ड हो जाता है, वो सिस्टम कंपनी insurance के बिना आपको जॉब भी नहीं करवा सकती, आप सबको पता है, वो इलीगल की श्रेणी में आता है। इस दौरान अगर आपके साथ ये घटना घटती है तो आपके पास क्या ऑप्शन है, आप इसमें क्या लीगल एक्शन ले सकते हैं, आपके क्या अधिकार हैं। दोनों ऑप्शन में सैलरी अनपेड लीव काफ़ी टाइम से आपके पास बैठे हैं, कंपनी को देखना होगा कि क्या माजरा है, आपको अनपेड लीव पे बिठा रखा है, कंपनी की सोच क्या है, आपका insurance खत्म हो गया, कंपनी ने रिन्यू नहीं करवाया, उन दोनों ऑप्शन में आपके पास क्या अधिकार है, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। ट्वेंटी ट्वेंटी में कोविड नाइन्टीन चलने के बाद ये फरवरी में ही लगभग ये गवर्नमेंट ने भी सरकार आपको पता है थोड़ा सा एडवांस सोचती है वर्करों के बारे में, तो उन्होंने 279 में ये ऑप्शन रख दिया था, दुबई health insurance लॉ। जी हाँ साथियों, दुबई health insurance लॉ की मैं बात कर रहा हूं, से संबंधित 2013 से संबंधित लॉ नंबर 11 के तहत ये ऑप्शन पहले से रखा हुआ है, जिसको 2020 में सख्ती से लागू कर दिया कंपनियों के ऊपर। इसमें साफ साफ ये ऑप्शन दिया गया है कि कुछ परेशानी विशेष परिस्थिति जैसे कोविड नाइन्टीन अभी है, इसकी इस, इन जैसी विशेष परिस्थितियों में कंपनी आपको या आपका मालिक आपको अवैतनिक यानी इन पेड लीव पे आपको छुट्टी भेज सकता है, आपको बिठा सकता है, ये उनको अधिकार दिया गया। लेकिन इनमें ये बात भी बताई गई है कि इनका रीजन लीगल होना चाहिए, ये नहीं मनमर्जी कंपनी बिठा दिया वो गलत है, उसकी भी समीक्षा की जानी चाहिए। इसके अलावा बात कर लेते हैं हम दुबई लेबर लॉ जो आपकी insurance है वो खत्म हो जाती है, तो इसमें कानून नंबर दस में यह बातें बताई गई है कि दुबई लेबर लॉ को आपका टाइम पे रिन्यू करवाने के लिए कंपनी किस तरह से बात दें, कुछ उसमें टॉपिक दिए गए हैं, कुछ रीजन बताए गए हैं, वो देख लेते हैं। कर्मचारियों को स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी लागू करना कंपनी का पहला काम है, उसके बिना वो जॉब पे नहीं रख सकती। जी हाँ साथियों, ये आपको देखना होगा कि आपकी insurance बीमा कब तक मान्य है, तब तक कि आप काम करें। बाकी अगर बीमा खत्म हो गई तो कंपनी का हक नहीं कि वो बिना आपका insurance इंश्योर्ड आप किससे वो जॉब करवाएं, जोखिम का काम करवाएं। कर्मचारियों को स्वास्थ्य बीमा देना कंपनी का फर्स्ट प्रायोरिटी बनता। कंपनी निवास वीजा जारी करें या कर्मचारियों का नवीनीकरण करें तो स्वास्थ्य बीमा जरूर करें। दुबई health insurance लॉ 23 में यह बताया गया है, अगर आपकी कंपनी या आपका नियोक्ता या आपका मालिक आपका insurance नहीं करवाता है, वो जानबूझ के नहीं करवाता या कोई भी रीजन रहता है और वो विफल रहता है उस मैटर में, तो डीएचए जो मेडिकल डिपार्टमेंट आपको सबको पता है, उन तो 500 दुबई दराम से लेके 1.5 लाख दुबई दराम तक उसके ऊपर जुर्माना लग सकता है। अगर वो बार बार गलती करता है तो बता दूं 5 लाख दुबई दराम तक उस पर जुर्माना लग सकता है अगर आपका वो insurance नहीं करवाती है समय पर रिन्यू या नवीनीकरण। तो इसमें भी अगर आपको लगता है, दोनों पॉइंटों में देखने की बात है, वेद रीजन है कि भाई कंपनी बार बार हमारा टाइम बढ़ा रही है, इन पेड लीव पे रखे जा रही है, रखे जा रही है, पहले बोला एक महीना, फिर बोला तीन महीना, फिर बोला छः महीना, फिर और टाइम बढ़ा रही है, तो आपको ये सोचना पड़ेगा, आपको फिर कंपनी को भी रीज़न देना होता है कि हम इन, इन पेड लीव पे क्यों बिठा रखा है इनका, इनका रीज़न क्या है, इनको कंपनी को लिखित में देना पड़ता है। अगर आपका insurance का भी यही मामला आता है तो अगर आपको लगता है कि कुछ गलत हो रहा है तो कंपनी की आप शिकायत कर सकते हैं। अमीरात मंत्रालय और डीएचए में भी आप शिकायत कर सकते हैं स्वास्थ्य विभाग में। जी हाँ साथियों, ताकि कंपनी आपका समय पे ये ट्रीटमेंट आपको दे सके। बस ये जानकारी आपको देनी थी। वीआई से रिलेटेड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।